नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपके घर आने वाले हैं तीन बड़ा देवता जिया दोसों अब आपकी जुनकाल पर वह चमतकार होने वाले हैं जिनें शुनकर आपको अपने आँखों पर यकिन नहीं होगा जिया दोसों पर दोसों आप शबी को बता दें कि दुख्यारों के दुख कौन हरता है जिवनकाल में शुक आखिर कौन देता है जिवनकाल में शबी दुस्मनों का घमन कौन तोड़ता है दोसों वो है भगवान जिया दोसों और यह श्मय वही भगवान आप शबी के जिवन उनकाल पर आने वाले हैं आपके छोटे छोटे कर्ष्टों को हरने आपके उनकाल की प्रिशानियों को दूर करने पिछले शुमे के मेहनत का फल देने तमाम जीवन की एची चीजें जिसे आप बहुत ज़्यदा प्रिशान है उन शुर्भी के लिए यश्मे भगवान बहुत हर बार किशे घर नहीं आते लेकि दोस्तों यश्मे आप शभी के जुनकाल पर कौन शी बातें आपको ध्यान में रखनी है केशी आप इन देवताओं को प्रिशन ने कर सकते हैं आगर आपको कौन शी उपाय करने है केशी आप इनकी पहचान कर सकते हैं और यहाँ देवता कि आने के बाद आप शिविकिये जुन काल में कौन-कौन शे बड़े चमतकार होंगे कौन-कौन शे बड़े कुशकुब्रियां आपको मिलने वाली है दोसों तमाम जानकार इस वीडियो में बहुती गंभीर तरिकेशे गरहों के गोचर परनीरमित बताये गए हैं तो दोसों बुख्ष में सच्चे मन से तीनों का नाम लिख दें भगवान श्रीकिष्ण महादेव और शनिदेव आपके जुन की सबी कश्टों को हर लेंगे जिया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत यह अच्छे ग्या आपकी फिर श्रीकिष्ण ने हर एक वस्तों के बार में पूछा भगत का एक ही उत्तर मिलता है आपकी यहां तक घर के शबी शदश के लिए भी पूछा तब भी वह यही जवाब देते हैं कि यह शबाब के ही पूछा तेरा शरीर किष्ण का है भगत बोला आपका फिर घर के पूजा अस्तान पर जाकर श्रीकिष्ण जी अपनी तश्वीर की और इशारा करते हुए पूछते हैं कि यह किष्ण की है भक्त के आँखों में आशु आए बोला शिर्प यही मेरा है बलकि शबाब का है भगवान तन भी तेरा है मन भी तेरा है तेरा पिंड और तेरा पड़ान प्रभू शब कुछ तेरा है बस तू ही एक मेरा है यह दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण के भक्त का यह बात गर आपको अच्छा लगा हो इन पर यकीन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें भगवान श्रीकिष्ण आपके शभी मनाकौनाई प आजाने श्रीकिष्ण काल में कौन-कौन श्रीकिष्ण आपको मिलना प्रारम हो जाएंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं श्रब से पड़े दोस्तों आप शभी को भगवान किशी ना किशी रूप में आवशी आते हैं हमारे जोनकाल के शमर्षाएं जब हद से ऊपर हो जाती है जब हमें कोई व्यक्ति ज्यादा जुल्म देने लगता है जब हमशे हमारी शमर्षाओं का हल नहीं होता मन बहुत इदा प्रेशान हो जाता है चार और अंधकार दिखने लगता है तो दोस्तों वहश में हमें यहाँ बात मानने चाहिए कि यह हमारी लिए के पर आये नहीं यहीतों परिक्षा जिदो इस परिक्षा में आप भखुबी पार्श हो गये हैं और यह में यह भगवान आपके घर आने वाले हैं जिदो सब्सक्रा अगर कोई गोमाता आज है जो दोस्तों हिने आप औको भगवान का रूप मानना है जिदो जुलनात का मानना है अगर आपके जूनकाल में कोई भी पक्ची आ जाए तो दोस्व इन्हें आपको मालक्ष्मी का रूप मानना है कि दोस्व भगवान किशी भी रूप में आशकते हैं शबसे पहले दोस्व आपको इन्हें दिल शेप परणाम करना चाहिए शादे दोस्व आपको बता दे कि अगर आपके जूनकाल में कोई भी काला कुट्था आजाए तो दोस्व इन्हें आपको भगवान शुन्डेब का रूप मानना है और दोस्व इन्हें आपको पहचानन के लिए हैं लेकिन दोस्तों भगवान है जो कि कहते नहीं किशी ना किशी रूप में आकर हमारी उनकाल की शमयशाओं को हर लेते हैं तो दोस्तों आपको बश करना क्या है आने वाले शुम में जब भी आपके घर की आश पास या फिर आपको कहीं यह शी चीज जिगदाई ज हमारे शारीक कस्टों को हर लें रहें जल्ट काल में यह परिशानिया कि हमें बहुत जब्यादा दूख दे रही हैं जितनी बी शिकायत हैं आप वर्ष में शर पकड़कर शिर शुखा कर जिश्वर्चे यहां कह दें एकिन रिमानिये दोस्तों आपके चमिशी परिशणिय बातों का ध्यान आपको अब रखना चाहिए कौनकौन के खुश्वरियां आपको मिलने वाली है जब ये तीन बड़े देवता आपके घर पधारेंगे जे दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों में धर्म तद्यात्म की परति आपका आस्ता रहे अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों कुछ व्यक्तिकत कारियों में अंचाही कारणों की वज़शी बिगनी भी पड़ सकता है प्रंदो दोस्तों यहाश्व में धहरी और शयम बराकर रखें यह आपके लिए उचित होंगे दोस्तों बच्चों की किश वखेत के साथ बात करते हैं इस बात इस नहें देना आवश्चाहता है दोस्तों आपके हैं कई घऐ बातों का इस्तमाल आपका नाम खराब करने के लिए किया जसकता है दोस्तों यश्में आप किसी पर भी विश्वास ना रखें जिन लोगों के साथ आप मन मुठाप किये हैं दोस्तों वह लगी आपके यश्में नई दीकाने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों यश्में इन से साधार रहे हैं इसको प्राइब दोस्तों यह शुमे आपका कर्म तता पुर्शार्थ आपके लिए काम में शकलता और उपलगधी भी आपको परदान करेगा। दोस्तों यह शुमे अपने दिमात की अपिक्षा दिल के आवाज को सुने। दोस्तों किसी पॉलशी आदी में निवेश करने के लिए जो समय हैं आपके लिए अनुकूल होंगे। दोस्तों घर की साथ सजा अथवा सुधार शुमन्दी कारियों पर भी शमय वहतित होगा। दोस्तों कभी-कभी अधित्तम काम की वज़शी शुवाब में चोचिड़ा पन भी आ सकता है। घर की शुमस्याओं का हल रुणने में पारिवरिक जनों का शयोग भी आप अवशने। दोस्तों यह शुमें भाईयों के शाथ भी मदर्शमन बना कर रखें क्योंकि कुछ अनबन होने की भी अशंका हो रही है। इसको परां दोस्तों यह शुमें आपके लिए शहने होंगे मंसेग तकलिपों का शामना करते वक्त आपको जो है दुसरों से ज्यदा खुद के विचारों पर अधीक ध्यान देने की अवश्यत आओगी। दोस्तों यश्मित दिन के अधिक वक्त जो है खुद को बहत्रिन बनाने के लिए इस्तिमाल करें मन चाही पातों में परगती नो देखपाना आपके लिए दुख पैदा कर सकता है फिलाल दोस्तों प्रस्तिति का शमना डटकर करना आपके लिए उचित रहेगा इस गुप्र दोस्तों यश्मे रुके वे जो वी आपके काम है वो और उचित समय पर पूरे भी होंगे इस गुप्रान दोस्तों यश्मे वरेस्ट दाद उनवेवेक्ति की और और शमको नहीं करना चाहिए दोस्तों यश्मे उनकामारदशन वापिस्चयोग आपके मनोवल को और अधि अधिक ध्यान के अधित करने की आवश्यक्ता होंगी इसको बाद दोस्तों यह शमय जिस काम से आपको मन की शांती प्राप्त होती है उसी काम को करने पर अधिक ध्यान देना आपके लिए आवश्य होगा करीबी मित्र दोरा आपको खुशकवरी प्राप्त हो सकता है परिवा आपके लिए जिसे होंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन्स को शंपन करने की युजनाई बनेगी यह में गणा गोचर आपके लिए कुछ नई उप्लग्दियों का निर्मान भी कर रहा है जो कि दोस्तों भुष में आपके लिए बहुत ही फायदमन्शाब्ट होंगे दोस्त दोस्तों परिवार में प्रश्मता का महौल भी रहेगा प्रणतों यह में कुछ अचाना की बड़े खर्शे शमने आएंगे और दोस्तों यह में आपना बजट बनाकर रखना आपके लिए बहुत जर्वी होगा क्योंकों कोई बड़े शमस्या आपके शमने आ सकती है प्र किसी काम को जो है आप बार-बार सुने से शुरू कर रहे हैं तो दोस्तों इस वज़े श्या आपका उस बात के बारे में उत्ता खत्म हो रहा है प्रस्तिती से हर ना माने और दोस्तों कठी शमय में भी उनकर डट कर मुकाबला करने के उस्तिती में बदलाव जरूर आएग अलूड़ झाप